दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे कप हेडेड बोल्ट के बारे में। कप हेडेड बोल्ट बोल्ट का ही टाइप होता है और इसका दूसरा नाम होता है राउंड हेड बोल्ट। इसके हेड की जो शेप है वो कप की तरह ही होती है और राउंड होती है। इसके ऊपर एक्सटर्नल थ्रेड बने होते हैं। जो एक्सटर्नल थ्रेड हैं वो पूरी बॉडी पर भी हो सकते हैं या फिर कुछ पोर्शन पर हो सकते हैं। तो ये फुली थ्रेडेड भी हो सकता है और पार्शली थ्रेडेड भी हो सकता है। जो कप हेडेड बोल्ट है ये स्टील, स्टेनलेस स्टील या फिर अलॉय स्टील का ये बना हो सकता है। कप हेडेड बोल्ट को हम दो या दो से ज़्यादा पार्ट्स को टेम्परेरली ज्वाइन करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस बोल्ट के नट और वॉशर की मदद से यूज किया जाता है और इसका प्रयोग टैंक कंस्ट्रक्शन या फिर जो लोकोमोटिव पार्ट्स के जो की कंस्ट्रक्शन है उसको करने में भी इसका इस्तेमाल होता है। अगर इसके पार्ट की बात करते हैं, इसमें मेनली दो पार्ट होते हैं। ये जो ऊपर का पार्ट है जिसे हम हेड कहते हैं और ये वाला जो पोर्शन है जिसे हम बॉडी सेंक या फिर स्टेम कहते हैं। और ये भी बेसिकली दो टाइप का होता है। एक में इसके ऊपर ये स्क्वेयर नेक बनी होती है और जो दूसरा होता है उसमें स्क्वेयर नेक नहीं बनी होती, जैसा आपको इस डायग्राम में नज़र आ रहा है। इसमें स्नग का इस्तेमाल किया जाता है। और जो स्क्वेयर नेक होती है, अगर हम इसमें बात करें, स्क्वेयर नेक का मेन पर्पज़ ये होता है कि इसको हम जो स्क्वेयर रिसेस होती है उसमें ही इसको फिट किया जाता है और जो स्क्वेयर नेक है ये पूरे बोल्ट को टर्न होने से या रोटेट होने से प्रिवेंट करती है। अगर हम स्क्वेयर नेक का प्रयोग नहीं करते तो इसकी जगह पर स्नग का इस्तेमाल किया जाता है। इसका भी सेम वही पर्पज़ होता है जो स्क्वेयर नेक का होता है। ये बोल्ट को रोटेट होने से रोकता है जिससे ज्वाइंट प्रॉपर बना रहे। अगर हम इसके प्रोपोर्शन की बात करते हैं, इसका जो नॉमिनल डायामीटर है वो कैपिटल डी है। अगर आप देखें यहाँ से लेके यहाँ तक नॉमिनल डायामीटर कैपिटल डी है और जो कप हेड का जो डायामीटर है ये वाला यहाँ से लेके यहाँ तक ये 1.6 टाइम्स होता है नॉमिनल डायामीटर के। अगर स्नैक की लेंथ की बात करें, यहाँ से लेके यहाँ तक ये स्नग है, स्नग की लेंथ 0.5 टाइम्स हो सकती है नॉमिनल डायामीटर के और इसकी थिकनेस भी 0.2 टाइम्स ऑफ नॉमिनल डायामीटर हो सकती है अप्रोक्सीमेट, और वेरी भी कर सकती है थोड़ा बहुत। और इसकी ये वाली जो आर्क की जो रेडियस है वो 0.9 टाइम्स होती है नॉमिनल डायामीटर के। और जो स्क्वेयर नेक अगर हम यूज़ करते हैं, स्क्वेयर नेक की जो साइड होती हैं, क्योंकि सभी साइड इसकी, इसकी इक्वल होती हैं, तो इसकी जो लेंथ होती है वो basically 0.5 times to 0.8 times के बीच में ये हो सकती है, अगर आप यहाँ पर देखते हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया बोल्ट का important type cup headed bolt. और एक प्रकार से ये जो बोल्ट है ये ज्वाइंट को स्मूथ अपीयरेंस भी प्रोवाइड करता है, क्योंकि इसका जो हेड है वो राउंड होता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।